हेलो दोस्तो मेरा नाम है प्रणवोखजा और आज का जो टॉपिक है यह इस अंडर एंप्लोइमेंट तो दोस्तो अंडर एंप्लोइमेंट में क्या फ़र्ण होता है वह इस वीडियों में बताऊंगा बेसिकलि ये पूरा विडियो जो होगा वह फोकॉस होगा वो मीन। टर कि उसको जॉब मलती है, लेकिन अपने qualification के हिसाभसे अपनी the degree के हिसाभ से उसको जॉब नहीं मिलती, बंदे बहुत मेनलगी 20 सलका हो गया और उसको अपने लिए एक degree भी ले लिए, बंदा बहुत खुश हो रहा है, भाई खुश हो रहा है, बढ़ा नाम करे का something इस तरह का feeling उसको आ गया है और बस वो market में जा रहा है और उसको लग रहा है कि job उसको मिल ही जाएगा लेकिन ultimately उसको job अपनी capability के हिसाफ से नहीं मिलती है और he starts to work in an organization which is below his pay grade और बंदे को कुछ ऐसी job मिल जाती है अब उसको ऐसी job मिल जाती है तो वो अपनी qualification के लिए अपनी ability के लिए अपनी skill के हिसाफ से नहीं मिलती है इस दिए इस चीज़ को हम लोग क्या बोलेंगे इस चीज़ को हम लोग under employment बोलेंगे अब इसके बाद फिर और थोड़ा सा detail में चलते है और detail में चलने के बाद ऐसा बोल देते है जो laborer होता है he wants to work for the whole year पूरे साल उसको काम करना है अपने घर का पालन portion कर जाना है लेकिन there are some part of the year जहां पे उसको job पूरे साल नहीं मिलती है तो off season का भी कोई business हो जाता है तो जब season off होती है तो उसको काम नहीं मिलता say for example agriculture sector है तो जब वो खेती बेती हो रही है जब तब कातने बाठने का है तो मैंच को काम मिलेगा और बाकी के टाइम उसको काम नहीं मिलता है तो जिस तरह से यहां एक्टी बोलने का season था तो उनको काम मिल रहा है बाकी के time में उनको काम नहीं मिलता है तो इस type of under employment ऐसा हो जाता है और basically off season अगर आप याद लखोगे तो आपको जादा कोई problem होगा नहीं आगे बढ़ते हैं इसका और एक पहलू भी है कि a laborer और a person he wants to work for the entire day that is 8 hours a day उसको 8-8 गंटे काम करना है, market में जाता है तो उसको 8-8 गंटे का काम नहीं मिलता है कुछ गंटे का काम मिलता है और बाखी के टाइम पे वो विचारा free बैठा रहता है तो उसको पूरे दिन काम करना है फिर भी नहीं मिलता है इसी लिए इस चीज़ को under employment बोलते है दोस्तों होब ये वीडियो आपको पसंद आया होगा ऐसे ही वीडियो में आपके लिए लेकर आया करूँगा, यूटूब पे लाइब ली आऊँगा, आपके ट्वैरिस सोल करूँगा So hope considering subscribing to our channel. I wish you all the best for your exam. Thank you, God bless you and Jai Hind.